हेलो नमस्ते, welcome और welcome back to the educational channel of Botany Adda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज हम देखेंगे bsc 3rd year botany का syllabus, Paper 1st और Paper 2nd दोनों का मैं आपको syllabus बताऊंगी और 2022-23 का बिल्कुल न्यू syllabus बताऊंगी, ठीक है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका जो botany का Paper 1st है उसका नाम है पादप कार्यिकी एवं जैव रसायन। एक एक करके मैं आपको सभी यूनिट्स के टॉपिक्स बताऊंगी, कौन सी यूनिट में आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं Paper 1st का syllabus। सबसे पहला टॉपिक दिया गया है पादप कार्यिकी, plant physiology and introduction. So ये जो टॉपिक दिया गया है पादप कार्यिकी, इसमें आपको क्वेश्चन नहीं करना है। इसके अंतर्गत बाई चांस कभी एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछ लिया जाता है एक नंबर का, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं यूनिट फर्स्ट। सो यूनिट फर्स्ट है, उसमें दिया गया है पादप जल संबंध, प्लांट वाटर रिलेशन एंड वाष्पोत्सर्जन या फिर जिसे ट्रांसपीरेशन भी कहते हैं। तो आपकी जो यूनिट फर्स्ट है उसमें आपको प्लांट वाटर रिलेशंस और ट्रांसपीरेशन दो टॉपिक को कवर करना है। इसके बाद यूनिट सेकंड जो है इसमें दिया गया है खनिज पोषण यानी मिनरल न्यूट्रिशन और फिर है खनिज लवणों का अवशोषण, एब्सॉर्प्शन ऑफ मिनरल न्यूट्रिएंट्स, कार्बनिक विलेय पदार्थों का स्थानांतरण, ट्रांसलोकेशन ऑफ ऑर्गेनिक सॉल्यूट और बायोमोलिक्यूल यानी कि जैविक अणु। इसके अंतर्गत carbohydrate, amino acid, protein and lipid, इन सभी को पढ़ना है, ठीक है। सो ये आपका यूनिट सेकंड के अंतर्गत दिया गया है और यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, पूरी मैंने आपको अपलोड कर दी है, सो आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद यूनिट थर्ड है आपकी Paper 1st की, जिसमें आपको पूरा फोटोसिंथेसिस पढ़ना है यानी प्रकाश संश्लेषण दिया गया है। यूनिट फोर्थ में दिया है रेस्पिरेशन यानी श्वसन और यूनिट फिफ्थ जो है इसमें दिया गया है एंजाइमोलॉजी के आधार, एंजाइम्स एंड पादप हार्मोन्स, प्लांट हार्मोन्स, ठीक है। सो ये पांचों यूनिट दी गई हैं आपकी Paper 1st के अंतर्गत। अब हम देखते हैं Paper 2nd। Paper 2nd जो है इसका नाम है कोशिका जैविकी, अनुवांशिकी एवं जैव प्रौद्योगिकी। सो इसमें दिया गया है यूनिट फर्स्ट में प्लाज्मा झिल्ली, द्विस्तरीय लिपिड संरचना एवं कार्य। प्लाज्मा मेम्ब्रेन दी गई है सबसे पहले, इसका bilayer lipid structure and function. इसके बाद यूनिट फर्स्ट में ही दिया गया है सेल वॉल, कोशिका भित्ति, कोशिका अंगकों की संरचना एवं कार्य, structure and function of cell organelles. इसके बाद यूनिट सेकंड में दिया गया है गुणसूत्रों की आकार की, सेंट्रोमियर एवं टीलोमियर, फिर है विशिष्ट प्रकार के क्रोमोसोम या गुणसूत्र, सूत्री विभाजन एवं अर्धसूत्री विभाजन, गुणसूत्र संरचना एवं विभिन्नताएं, गुणसूत्र संख्या में विभिन्नताएं, डीएनए अनुवांशिक पदार्थ संरचना एवं पुनरावृत्ति। ठीक है, सो ये आपको यूनिट सेकंड के अंतर्गत दिया गया है पेपर सेकंड में। इसके बाद है यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड में है मेंडल्स लॉ, मेंडलिज्म यानी मेंडलवाद, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण एवं स्वतंत्र अवव्यूहन का नियम। ठीक है, बेसिकली इसमें मेंडल्स लॉ दिए गए हैं। और संलग्नता विश्लेषण, लिंकेज एनालिसिस, जीन्स की अन्योन्य क्रियाएं एवं पारस्परिक संबंध, कोशिका द्रव्यीय वंशागति, प्राकृतिक एवं प्रेरित उत्परिवर्तन म्यूटेशन, स्थानांतरणशील अवयव, डीएनए क्षति एवं सुधार अथवा मरम्मत यानी DNA damage and repair. So ये सभी टॉपिक दिए गए हैं आपकी यूनिट थर्ड के अंतर्गत। ठीक है, यूनिट फोर्थ है, इसमें दिया गया है जीन की संरचना, अनुवांशिक कोड या जेनेटिक कोड, अनुवांशिक सूचना का स्थानांतरण, प्रोटीन संश्लेषण, अनुलेखन एवं अनुवादन यानी ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन। इसके बाद दिया गया है ट्रांसफर टीआरएनए, राइबोसोम, प्रोकैरियोट एवं यूकैरियोट में जीन अभिव्यक्ति का नियम। ठीक है, तो ये सभी टॉपिक्स दिए गए हैं यूनिट फोर्थ के अंतर्गत। इसके बाद आती है आपकी यूनिट फाइव। यूनिट फाइव थोड़ी सी बड़ी दी गई है गाइस, चलिए देखते हैं इसके भी टॉपिक। सबसे पहला टॉपिक दिया गया है जैव प्रौद्योगिकी कार्यात्मक परिभाषा। इसके बाद सेकंड टॉपिक दिया गया है पादप ऊतक संवर्धन के आधारभूत तत्व, कोशिकीय टोटिपोटेंसी, विभेदीकरण एवं मार्फोजेनेसिस। ठीक है, थर्ड टॉपिक दिया गया है जैव प्रौद्योगिकी की कृषि में विभिन्न उपलब्धियां। फोर्थ टॉपिक दिया गया है अनुवांशिक अभियांत्रिकी। देन पुनर्योगज डीएनए तकनीक के औजार एवं तकनीक, क्लोनिंग वेक्टर्स या वाहक, एग्रोबैक्टीरियम की जैविकी, जीन डिलीवरी के वाहक तथा मार्कर जीन, जीनोमिक एवं cDNA library, gene mapping and गुणसूत्र वॉकिंग। ठीक है, सो ये सभी टॉपिक दिए गए हैं आपके यूनिट फाइव के अंतर्गत। बेसिकली जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो तो मैं आपको एग्ज़ाम के टाइम पर ही बताऊंगी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी मैं आपको एग्ज़ाम के टाइम पर ही दूंगी। सो इसी syllabus के अकॉर्डिंग मैं आपको सभी important question, multiple choice question सभी मैं आपको इसी syllabus के अकॉर्डिंग दूंगी। ठीक है, सो ये हो गया आपका bsc 3rdyear botany Paper 1st और पेपर 2nd दोनों का syllabus। सो आप अभी इस साल जो bsc 3rd year में आए हैं, सो आप इस syllabus के अकॉर्डिंग स्टडी करें। यदि आपको bsc 3rd year किसी भी सब्जेक्ट का syllabus चाहिए हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। गाइज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.